हेलो दोस्तों, Ganeshayyy world के इस यूट्यूब चैनल में मैं Rahul sir आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, अक्सर आपसे पूछे जाते हैं यौगिक के साधारण नाम और IUPAC नाम। कुछ जो चुनिंदा यौगिक हैं, जो कुछ इम्पोर्टेंट यौगिक हैं, जिनके आपसे साधारण नाम भी पूछे जाते हैं और IUPAC नाम भी पूछे जाते हैं। तो IUPAC नाम की इस सीरीज़ में दोस्तों आज हम सीखेंगे, आज हम क्या सीखेंगे मेरे भाई, कुछ महत्वपूर्ण यौगिक के साधारण नाम और जो है ना उनके IUPAC नाम, साधारण नाम और उनके IUPAC नाम आज की वीडियो में हम सीखेंगे। इससे पहले दोस्तों हमने पूरा का पूरा IUPAC नाम कैसे क्या होता है हमने चार वीडियो में आपको प्रोवाइड करा दिया था। तो आपने यदि नहीं देखा इनको तो चारों वीडियो का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप जाकर इनको एक एक चीज़ समझ सकते हैं, एक एक चीज़ को जान सकते हैं, बहुत ही आसान भाषा में फुल एक्सप्लेनेशन के साथ बहुत ही डीपली एक एक चीज़ को हमने समझा है। ठीक है, तो आप देख लो दोस्तों। तो आज हम समझते हैं दोस्तों साधारण नाम और IUPAC नाम जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो पहला हमारे पास दोस्तों है मार्श गैस। क्या है सर? Marsh gas. तो जो मार्श गैस होता है मेरे भाई, मार्श गैस का सूत्र होता है सी एच फोर, जो आपको दिख रहा है ना सी एच फोर, ये मार्श गैस का सूत्र होता है। अगर हम इसका अब IUPAC नाम निकालने की कोशिश करें तो आप देखोगे, काउंटिंग करोगे तो एक ही कार्बन है और एक कार्बन के लिए हम क्या बोलते हैं, मैथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मैथ। और लेकिन जब हम सी एच फोर को तोड़ेंगे तो देखो सी एच फोर है तो ये एच यहाँ लिखना पड़ेगा, ये एच यहाँ लिखना पड़ेगा, एक एच यहाँ और एक एच यहाँ, तो इस टाइप से हम तोड़ देंगे। तो एक कार्बन होने के कारण क्या बोलेंगे, मैथ। अब देखो सिंगल बॉन्ड लगा हुआ है, तो सिंगल बॉन्ड जब लगा होता है तो सिंगल बॉन्ड के लिए क्या लगाते हैं, एन। तो मैथ में जब एन लगा देंगे तो क्या बन जाएगा, मैथेन बन जाएगा। तो इस टाइप से मार्श गैस सी एच फोर का हमारा क्या होता है IUPAC नाम, मैथेन होता है। ठीक है ना। चलो अगला यौगिक है हमारे पास जो है आपका सिरका। क्या है? सिरका, जिसको हम एसिटिक अम्ल भी बोलते हैं। सिरका जिसको हम क्या बोलते हैं, एसिटिक अम्ल भी बोलते हैं, कहते हैं। ठीक है, तो एसिटिक अम्ल होता है हमारा C H three C double O H, C H three C double O H. अब हम इसका IUPAC नाम निकालें, बहुत अच्छे से निकाल लेंगे। तो देखो काउंटिंग करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, काउंटिंग। तो एक कार्बन इसको दिया जाएगा, दो इसको दिया जाएगा। अब दो कार्बन के लिए क्या बोलते हैं हम, एथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एथ। लेकिन इसमें देखो आपका क्रियात्मक समूह सी डबल ओ एच लगा है। क्या लगा है, सी डबल ओ एच। और इसको हम तोड़ के लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, C H three single bond C double O H, ऐसे लिखेंगे। तो ये एक है और ये दो है, तो दो कार्बन होने के नाते क्या बोला जाएगा, इसको एथ बोला जाएगा। अब सिंगल बॉन्ड है तो क्या बोला जाएगा, एन। तो एथ में जब हम एन जोड़ देंगे तो ये बन जाएगा एथेन बन जाएगा। और सी डबल ओ एच का क्या होता है, ओ एक। सी डबल ओ एच क्या बोलते हैं, ओ एक। तो एथेन में ओ एक जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा, एथेनोइक, एथेनोइक। तो देखो आप एथेनोइक लिखा हुआ है, लिखा हुआ है ना, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा फार्मिक अम्ल, जिसको हम बोलते हैं H C double O H, H C double O H. Counting करेंगे एक, काउंटिंग करेंगे एक ही कार्बन है, ठीक है। यहाँ पर देखो एच और सी डबल ओ एच है, इसको ऐसे लिख देंगे तोड़ के, H single bond C double O H, ठीक है। काउंटिंग एक, और एक कार्बन को हम क्या बोलते हैं, मैथ, तो ये हो गया मैथ। सिंगल बॉन्ड है तो एन, और सी डबल ओ एच क्या बोलते हैं, ओ एक, तो मैथेन में ओ एक जोड़ देंगे तो बन जाएगा मैथेनोइक, मैथेनोइक। तो ये हमारा मैथेनोइक इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, मैथेनोइक इसका सही आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं और अगले हम उस पर बात करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा formaldehyde, formaldehyde H C H O, इसको तोड़ के लिखे तो H single bond C H O ऐसे लिखा जाएगा। काउंटिंग एक, काउंटिंग एक, एक कार्बन को क्या बोलेंगे, मैथ, और सी एच ओ क्या बोलते हैं, अल, ठीक है। देखो एक कार्बन को मैथ, सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो ये बन जाएगा मैथेन, क्या बन जाएगा, मैथेन, ठीक है। अब सी एच ओ क्या बोलते हैं, अल, तो मैथेन में अल जोड़ देंगे बन जाएगा मैथेनल, ये आपका मैथेनल हो गया, ठीक है। अब एस्टेल्डिहाइड क्या बोलते हैं, C H three C H O, इसको तोड़ के लिखेंगे C H three single bond C H O. अब दो कार्बन है तो एथ, सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो एथेन, और सी एच ओ क्या बोलते हैं, अल, तो एथेनल, ये हो जाएगा। तो इस टाइप से दोस्तों आपको याद रखना है। वीडियो अच्छा लग रहा है एक बार वीडियो को लाइक करें, वीडियो को लाइक करें, और चैनल पे नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। एसीटोन है, नेक्स्ट है हमारा एसीटोन, जो होता है C H three C O C H three, इसको तोड़ के लिखें तो C H three single bond C O single bond C H three ऐसे लिख सकते हैं। काउंटिंग करेंगे एक दो और ये तीन, ये सारे आपको बता चुके हैं, सब बता चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो ये हो गया। अब तीन कार्बन के लिए क्या बोलेंगे, प्रोप, ठीक है, ये प्रोप सिंगल बॉन्ड है, एन लगा देंगे प्रोपेन। अब सी ओ को क्या बोला जाता है, ऑन, तो प्रोपेन में ऑन लगा देंगे तो क्या बन जाएगा, प्रोपेनॉन, तो ये आपका प्रोपेनॉन हो जाएगा, ठीक है। चलो methyl alcohol C H three single bond O H, बिल्कुल लिखा ही है, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं आने वाली है, ठीक है। तो सी एच थ्री ओ एच, एक, एक कार्बन को मैथ, सिंगल बॉन्ड है, क्या बोल देंगे, एन लगा देंगे तो मैथेन, और ओ एच को क्या बोलते हैं, ऑल, तो मैथेन में ऑल लगा देंगे मैथेनॉल। ऐसे ही एथिल अल्कोहल है, आप खुद निकाल सकते हो, एथेन में ऑल जाएगा एथेनॉल। तो ऐसे करके आपको इनको याद रखना है, साधारण नाम, ठीक है, और इनके IUPAC नाम क्या है ये आपको याद रखना है, ये एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है, बिल्कुल पूछे जाएंगे, ठीक है। चलो अगला है हमारा क्लोरोफॉर्म, जिसका सूत्र है C H C L three, इसको तोड़ के लिखें तो सी यहाँ एच लिख दो, तीन सी एल हैं, एक सी एल इधर लिख दो, एक सी एल इधर और एक सी एल इधर। काउंटिंग करो, एक कार्बन है तो देखो एक कार्बन है लेकिन इसमें प्रतिस्थापी हैं, क्या है, प्रतिस्थापी, और प्रतिस्थापी को हम आगे लिखते हैं, और कितने प्रतिस्थापी हैं, तीन, और तीनों कहाँ पर जुड़े, पहले कार्बन से जुड़े, तो वन वन वन, तीन बार क्यों लिखा, क्योंकि तीन प्रतिस्थापी हैं और तीनों पहले कार्बन से जुड़े, तो वन वन वन। अब तीन को क्या बोलते हैं, ट्राई, तो वन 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 ट्राई, और सी एल को क्या बोलते हैं, क्लोरो, और ये आपका एक कार्बन होने के नाते मैथेन है, तो one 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 trichloro methane, one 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 trichloro methane, या फिर डायरेक्ट इसको ट्राईक्लोरोमेथेन बोल सकते हो, ट्राइक्लोरोमेथेन अकेला बोल सकते हो, ठीक है। चलो अब इसी प्रकार से आपका ये ब्रोमोफॉर्म है, तो ब्रोमोफेन क्या आ जाएगा, जैसे इसमें सी एल था तो क्लोरो आया था, तो बी आर है तो क्या जाएगा, ब्रोमो आ जाएगा, तो इसका हो जाएगा ट्राई ब्रोमोमेथेन या one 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 tri bromomethane. अब इसमें आई है तो आयोडो आ जाएगा, ठीक है, क्लोरो की जगह क्या आ जाएगा, आयोडो, तो one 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 tri iodo methane ये हो जाएगा, सिंपल है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है हमारा ग्लिसरीन। क्या है, ग्लिसरीन। अब ग्लिसरीन का सूत्र भाई ये है, दिख रहा है आपको, ये ग्लिसरीन का सूत्र है, ये ग्लिसरीन का सूत्र, सी एच टू नीचे ओ एच लगा है, सिंगल बॉन्ड सी एच, नीचे ओ एच लगा है, single bond C H two नीचे ओ एच लगा है, ये दिख रहा है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले काउंटिंग, तो काउंटिंग करें, काउंटिंग करें तो एक दो तीन, ठीक है, एक पे भी ओ एच जुड़ा, दो पे भी ओ एच, तीन पे भी, ठीक है। तो प्रोपेन, तीन कार्बन है तो प्रोपेन। अब वन टू थ्री तीनों पर क्या जोड़े, ol, one two three tri ol लिख दिए, देखो समझ आया, ट्राई ऑल लिख दिए। हमने आपको पिछली तीन वीडियो पढ़ा चुके, अगर वो चीज़ें आपने देखी हैं तो बहुत आसान है भाई इसको, ठीक है, बहुत आसान है, ठीक है। चलो अगला है भाई हमारे पास ग्लिसरीन। क्या है हमारे पास, ग्लिस ग्लिस हाँ ग्लिस ग्लाइकोल। ग्लिसरीन जानते हो ना, आपके घर में अब सर्दियाँ भी पड़ रही हैं तो ग्लिसरीन आ ही रही होगी, तो वही ग्लिसरीन का सूत्र है ये। ग्लाइकोल, ग्लाइकोल होता है ये C H two single bond O H नीचे लगा है, C H two single bond O H ये लगा है, ठीक है। तो ऐसे ही सेम करेंगे, इसकी भी काउंटिंग करो, एक यहाँ पर दो, दो कार्बन है तो एथेन, और वन और टू पे क्या लगा है, ऑल लगा है, ठीक है, ओ एच मतलब ऑल, तो वन टू डाई ऑल ये हो जाएगा, ठीक है। चलो है ना, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ऑक्सैलिक अम्ल, ऑक्सैलिक अम्ल क्या होता है, C double O H single bond C double O H ये होता है। तो इसका IUPAC नाम क्या हो जाएगा, देखो दो कार्बन है, काउंटिंग की जाएगी ना, यहाँ पर काउंटिंग की जाए, एक दो, दो कार्बन है तो दो कार्बन के लिए एथेन, और ये सी डबल ओ एच को ओ एक भी तो बोलते हैं। देखो हमने आपको बताया था सी एच ओ का, सी डबल ओ एच का और सी ओ का, ये कार्बन काउंटिंग में आता, कोई दिक्कत नहीं, बट दो कार्बन है तो एथेन, और वन और टू पे क्या लगा है, ओ एक, तो एथेन वन टू डाई ओ एक, बहुत बढ़िया हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। Benzene, benzene C six H six होता है और बेंजीन का IUPAC नाम बेंजीन ही होता है, ठीक है। तो ये भाई महत्वपूर्ण यौगिक थे, महत्वपूर्ण यौगिक थे और महत्वपूर्ण यौगिक के लिए कुछ IUPAC नाम थे जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं। आपके लिए भाई बहुत ज़रूरी है ये चीज़, आपको आना चाहिए, आपको चीज़ों को समझना चाहिए, ठीक है ना। तो इनको बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लेना, ठीक है, बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लेना, ठीक है। और पिछले आपको IUPAC नाम से संबंधित पूरे जो वीडियो है ना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, लिंक दिया है, आप जाकर इनको देखें, इनको समझें, ठीक है। चलो एक बार लाइक करो वीडियो को, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं तो फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।